नमस्कार, जय हिंद। तो मंथली करंट अफेयर्स की सीरीज़ में आपका स्वागत है और यह वीडियो जून जुलाई जुलाई अगस्त का वीडियो है, जुलाई अगस्त 2023 का। और इसमें हम सबसे पहले उत्तराखंड घटनाक्रम को थ्योरी सेक्शन डिस्कस करेंगे। उसके बाद टॉप 50 mcq होंगे जो कि उत्तराखंड प्लस नेशनल इंटरनेशनल रहेंगे, जो कि हर महीने हम इसी तरह से करंट अफेयर्स का वीडियो लेकर आते हैं आप लोगों के लिए। तो आप लोगों को वीडियो के लास्ट तक बने रहने हैं, लास्ट में क्वेश्चन जरूर अटेम्प्ट करने हैं। तो सबसे पहले डिटेल में डिस्कस करते हैं उत्तराखंड की इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स जुलाई अगस्त की। तो यहाँ पर सबसे पहला जो है हमारे पास इंपॉर्टेंट है ऑल एग्जाम्स के लिए, खासकर जो ukpsc के एग्जाम्स होते हैं, थोड़ा डीप करंट अफेयर्स आपके मेंस के पर्सपेक्टिव भी ये काम आएंगे। तो शुरू कर लेते हैं। सबसे पहली जो न्यूज़ है वो राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार को लेकर है और यह पुरस्कार डॉक्टर विक्रम गुप्ता को दिया गया है। तो इस संबंध में कुछ फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं। कब दिया गया? 24 जुलाई 2023 को। और हमारी राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू जी के द्वारा राष्ट्रपति भवन में एक समारोह आयोजित किया गया, जहां पर इनको राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार दिया गया डॉक्टर विक्रम गुप्ता को। और इसके अलावा राष्ट्रीय भूविज्ञान पुरस्कार 2022 देश भर के कामकाजी पेशेवरों एवं शिक्षाविदों सहित 22 भूवैज्ञानिकों को सम्मानित किया गया है। तो ये फैक्ट आपको ध्यान रखना है कि कितने भूवैज्ञानिक, 22, 22 वैज्ञानिक भूवैज्ञानिक इसमें शामिल हैं जिनको सम्मानित किया गया है। डॉक्टर विक्रम गुप्ता का संबंध जो है हिमालयी क्षेत्रों में भूस्खलन के अध्ययन से संबंधित इनका योगदान है और इसीलिए इन्हें इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो हिमालयी रीजन में इन्होंने भूस्खलन हो गया और बड़े-बड़े हॉटस्पॉट व संभावित भूस्खलन के स्थलों का पता लगाया है, इसलिए इनको राष्ट्रीय भूवैज्ञानिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया। अगला हमारे पास है, प्रदेश के खिलाड़ियों को अब 4% खेल कोटा मिलेगा सरकारी नौकरियों में और 19 जुलाई 2023 से ये लागू है। इसमें यह कहा गया है कि प्रदेश के जो भी खिलाड़ी होंगे उनको सीधी भर्ती में जो भी सरकारी नौकरियां होती हैं वहां पर 4% क्षैतिज खेल कोटा दिया जाने का प्रस्ताव जो कि जल्द ही कैबिनेट में लाया जाएगा। और वहीं यह भी कहा गया है कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय जो पदक विजेता खिलाड़ी रहेंगे, जिनको राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय खेलों में कोई पदक मिला हो, तो विभिन्न छः विभागों में 2000 से लेकर 5400 ग्रेड पे तक के पदों पर उनको सीधी नौकरी दे दी जाएगी। तो ये फैक्ट आपको इम्पोर्टेंट ध्यान रखने हैं। अगला हमारे पास है, उत्तराखंड में 5 साल में 8 लाख से अधिक लोग हुए गरीबी रेखा से बाहर। और ये रिपोर्ट थोड़ा हम डिटेल में एनालिसिस करेंगे। यह जो है नीति आयोग की बहुआयामी गरीबी रिपोर्ट है, गरीबी सूचकांक रिपोर्ट है। इसमें यह खुलासा किया गया है 15, 16 और 19, 21 के बीच में जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे के 5 साल के दौरान उत्तराखंड की बहुआयामी गरीबी में 8% कमी आई है। तो पहला फैक्ट तो आपको ये ध्यान रखना है कि उत्तराखंड की बहुआयामी गरीबी में पिछले 5-6 वर्षों में पाँच वर्षों में, पिछले पाँच वर्षों में यानी सोलह से इक्कीस के बीच में आठ प्रतिशत बहुआयामी गरीबी में कमी आई है। अगला फैक्ट आपको ध्यान रखना है 2011 की जनगणना की आबादी के हिसाब से उत्तराखंड में आठ लाख पंद्रह हज़ार दो सौ सैंतालीस लोग गरीबी रेखा से बाहर आए हैं, यानी गरीबी की स्थिति उत्तराखंड में कम होती जा रही है। रिपोर्ट के अनुसार 2015-16 और 19-21 के दौरान उत्तराखंड में बहुआयामी गरीबी में रहने वाले लोगों की संख्या 17.67 परसेंट से घटकर 9.67 परसेंट हो गई है, जो कि लगभग अंतर कितना है, आठ परसेंट। तो आठ परसेंट एक तरह से कम हो गई है। अगला देखिए, ग्रामीण क्षेत्रों की बहुआयामी गरीबी में ग्यारह दशमलव जीरो तीन प्रतिशत की कमी आई है और 2015-16 में इक्कीस दशमलव आठ सात प्रतिशत गरीब जो है ग्रामीण क्षेत्रों में थे और उन्नीस इक्कीस में यह दस दशमलव आठ चार प्रतिशत रह गए हैं। तो ये फैक्ट आपको इम्पोर्टेंट ध्यान रखना है, खासकर अगर आप पीसीएस का मेंस वहाँ पर लिखेंगे तो वहाँ पर ये फैक्ट आपको काम आएंगे कि बहुआयामी गरीबी में ग्रामीण क्षेत्रों में ग्यारह दशमलव तीन प्रतिशत की कमी हुई है, जो कि पंद्रह सोलह में twenty one point eight seven प्रतिशत थी और अभी ये दस दशमलव आठ चार प्रतिशत हो गई है। गांव की तुलना में शहरी क्षेत्रों में कम गरीबी है और 2015-16 और 19 के बीच शहरी बहुआयामी गरीबी 9.89 परसेंट से घटकर 7 परसेंट रह गई है। तो जैसे कि सभी जानते हैं कि गांव की तुलना में शहरी क्षेत्रों में गरीबी कम है और बहुआयामी गरीबी जो है 9.89 परसेंट से अब जो है 7 परसेंट रह गई है। अगला हमारे पास है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड विधानसभा के नवनिर्मित पुस्तकालय व नवीन वेबसाइट का लोकार्पण किया गया है। 19 जुलाई 2023 की ये खबर है। विधानसभा के सभागार में हमारे राज्यपाल जी ने इसका उद्घाटन किया है। और विधानसभा के इसमें क्या होगा, विधानसभा के जो भी विधायी कार्य होते हैं, सदन की कार्यवाही से लेकर संबंधित जानकारी आपको एक क्लिक करने पर उनकी वेबसाइट पर आसानी से उपलब्ध हो जाएगी। विधानसभा में ई लाइब्रेरी भी स्थापित होगी और इससे देश विदेश के जो प्रसिद्ध लेखक हैं उनकी पुस्तकें और उनकी शोध आधारित पुस्तकें उपलब्ध रहेंगी। अगला जो हमारे पास है, प्रदेश के पचपन अस्पतालों को मिलेगा भूकंप रोधी कवच। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पहल है और यहाँ पर देख सकते हैं डेट फाइव जुलाई 2023। आपदा प्रबंधन न्यूनीकरण के तहत अस्पतालों को भूकंप रोधी कवच से लैस करवाया जाएगा। पहले चरण में पचपन स्वास्थ्य केंद्रों का चयन किया गया है। तो पचपन जो भी प्राथमिक और सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं उनका चयन किया गया है। इनको, इनके भवनों को एक तरह से भूकंप रोधी बनाया जाएगा। उत्तराखंड डिजास्टर रिकवरी प्रोजेक्ट के तहत वर्ल्ड बैंक ने इसके लिए अड़तीस दशमलव सात आठ करोड़ रुपए खर्च करेगा world bank Uttarakhand disaster recovery project के तहत। तो क्वेश्चन यहाँ से बन सकता है कि कौन से प्रोजेक्ट के तहत जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र हैं उनके लिए भूकंप रोधी कवच बनाया जा रहा है। तो डिजा-, उत्तराखंड डिजास्टर रिकवरी प्रोजेक्ट के तहत, और कौन हेल्प कर रहा है, तो वर्ल्ड बैंक इस पर खर्च करेगा।
अगला जो तो लैंसडाउन का नाम परिवर्तित करने का प्रस्ताव रखा गया है, जसवंतगढ़ इसका नाम करने का प्रस्ताव रखा गया है। इसके जो छावनी बोर्ड के अध्यक्ष हैं ब्रिगेडियर विजय मोहन, इनकी अध्यक्षता में एक बैठक हुई और लैंसडाउन का नाम जो है hero of the NEFA Mahavir Chakra विजेता शहीद राइफलमैन बाबा जसवंत सिंह रावत के नाम पर जसवंतगढ़ करने का प्रस्ताव पारित किया गया है। तो क्वेश्चन इससे बन सकता है कि किसके नाम पर, और ये इनके बारे में ध्यान रखना है जसवंत सिंह रावत कौन है, तो राय महावीर चक्र विजेता हैं ये, हीरो ऑफ द नेफा इनको कहा जाता है। इसके अलावा छावनी परिषद ने वर्षों पुराने छावनी नगर का नाम लैंसडाउन से परिवर्तित कर जसवंतगढ़ करने का प्रस्ताव रक्षा मंत्रालय को यह प्रस्ताव भेज दिया गया है। और आपको ध्यान होगा रक्षा मंत्रालय ने पहले ही एक तरह से सुझाव मांगे थे नाम परिवर्तन को लेकर लैंसडाउन के। अगला जो है टिहरी गढ़वाल में G twenty infrastructure working group की तीसरी बैठक संपन्न हो चुकी है और इस बैठक में यह बैठक जो है 28 जून 2023 को टिहरी गढ़वाल के नरेंद्र नगर में तीन दिवसीय यह बैठक थी जो कि संपन्न हो गई। इंफ्रास्ट्रक्चर वर्किंग ग्रुप की अगली और आखिरी जो बैठक होगी वो 19 से 20 सितंबर को खजुराहो मध्य प्रदेश में आयोजित होगी। वेरी इंपॉर्टेंट है। और चौथी और एक तरह से जो आखिरी बैठक है वो खजुराहो में होगी मध्य प्रदेश में। भविष्य के शहरों के मूलभूत ढांचागत विकास पर चर्चा की गई है, यानी जो उत्तराखंड के टिहरी गढ़वाल में ये बैठक हुई है तो भविष्य के जो शहर होंगे उनके मूलभूत संस्थागत एक तरह से ढांचागत विकास पर चर्चा हुई है। तीन दिन विभिन्न विषयों पर चर्चा हुई और सदस्य देशों के प्रतिनिधियों ने इस मीटिंग को सार्थक बताया है। और अगला जो हमारे पास है उच्च हिमालयी जो क्षेत्र हमारे हैं यहाँ पर वेदर स्टेशन स्थापित किए जाएंगे और ये खासकर उत्तराखंड के उच्च हिमालयी क्षेत्र जो भू सूचना विज्ञान अनुसंधान प्रतिष्ठान है चंडीगढ़ का वेदर स्टेशन स्थापित करेगा, जिसका खर्च केंद्र सरकार वहन करेगी। और यह जो घटना हुई थी उत्तरकाशी में हिमस्खलन की, उस घटना से सबक लेने के बाद हिमालय के सीमांत क्षेत्रों में वेदर स्टेशन स्थापित किए जाएंगे, तो ये भी आपको ध्यान रखना है। इसके अलावा इससे हिमस्खलन के पहले ही संकेत मिल जाएंगे। इससे उच्च हिमालयी क्षेत्रों में चौहत्तर वेदर स्टेशन स्थापित किए जाएंगे, तो भविष्य में ऐसी घटनाओं से बचा जा सकता है। इसके लिए चौहत्तर वेदर स्टेशन जो है उच्च हिमालयी क्षेत्रों में स्थापित किए जाएंगे। चलिए, तो ये हमारा थ्योरी सेक्शन यहाँ पर समाप्त होता है और अब हम शुरू करते हैं यहाँ पर एम सी क्यूज़, जो कि टॉप फिफ्टी एम सी क्यूज़ हैं। आप अटेम्प्ट कर सकते हैं, कितने मार्क्स आप इसमें ला पाते हैं। पीडीएफ आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिए, पीडीएफ मिल जाएगा आपको। आप प्रैक्टिस भी कर सकते हैं क्वेश्चन की और थ्योरी सेक्शन को भी रिवाइज कर सकते हैं। तो पहला प्रश्न हमारे पास है, जुलाई 2023 में नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में उत्तराखंड का कौन सा स्थान है? सही उत्तर है इसका उत्तराखंड को नौवां स्थान इसमें मिला है।
अगला प्रश्न देखते हैं, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी द्वारा राष्ट्रीय सिकल सेल एनीमिया उन्मूलन मिशन का शुभारंभ कब किया गया? तो सिकल सेल एनीमिया एक जो है अनुवांशिक बीमारी है, तो इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया है क्योंकि सिकल सेल एनीमिया एनीमिया जो है उन्मूलन मिशन का शुभारंभ किया गया है और ये किया गया है 1 जुलाई 2023 से, तो ये आपको ज़रूर ध्यान रखना है। अगला प्रश्न देखिए, जून 2023 में आयोजित एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 में कौन सी टीम विजेता बनी है? तो एशियन कबड्डी चैंपियनशिप में विजेता बनी है भारत, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में विश्व युवा तीरं विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 का आयोजन कहाँ हुआ? तो तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप का आयोजन आयरलैंड में हुआ था, ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। जून 2023 में उत्तराखंड राज्य का पहला एरोमा पार्क कहाँ स्थापित किया गया? तो जून 2023 में राज्य का पहला एरोमा पार्क स्थापित किया गया है जो कि काशीपुर उधम सिंह नगर में किया गया है। अगला देखिए, हाल ही में राष्ट्रीय खनिज विकास निगम को किसके द्वारा बिजनेस एक्सीलेंस अवार्ड्स 2023 में दो प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया? तो सही उत्तर इस क्वेश्चन का है एसोचैम। एसोचैम जो संस्था है इसको बिजनेस एक्सीलेंट अवार्ड 2023 में दो प्रतिष्ठित पुरस्कारों से सम्मानित किया गया है। अगला देखिए, हाल ही में किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी ने कनाडा ओपन 2023 में मेन सिंगल्स का खिताब जीता? तो ये जीता है लक्ष्य सेन ने, ऑप्शन नंबर डी सही उत्तर है इसका। अगला देखिए, 8 जुलाई 2023 को फोर्ब्स द्वारा जारी 100 सबसे अमीर अमेरिकी महिलाओं की सूची में कितनी भारतवंशी महिलाओं को स्थान मिला है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चार जो है भारतवंशी महिलाएं इसमें शामिल हैं। 100 सबसे अमीर जो अमेरिकी महिलाओं की सूची है। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने चंद्रयान थ्री को कब लॉन्च किया? तो चंद्रयान थ्री को कब लॉन्च किया गया था? चंद्रयान से रिलेटेड क्वेश्चन आया गया। 14 जुलाई 2023 को लॉन्च किया था और अभी कल आप लोगों ने ज़रूर देखा होगा 23 अगस्त 2023 को आ, हमारा जो चंद्रयान है वो सफलता के साथ मून पर लैंड कर गया। तो आप लोगों को भी इसके लिए बहुत बहुत बधाई और इसरो को हैट्स ऑफ इसरो। आगे बढ़ते हैं, जून 2023 में G twenty infrastructure working group I W G की बैठक उत्तराखंड में कहाँ संपन्न हुई? तो ये हमने अभी डिस्कस किया था। तो देख सकते हैं यहाँ पर मसूरी, ऋषिकेश, पौड़ी गढ़वाल, उत्तरकाशी, आपके पास ऑप्शन ही सही नहीं है। टिहरी गढ़वाल का नरेंद्र नगर अभी हमने डिस्कस किया था, तो ऑप्शन यहाँ पर गलत छपे हैं। सही आंसर आप ध्यान रखिए, नरेंद्र नगर में यह बैठक जो है आयोजित हुई है। अगला देखिए, हाल ही में इसरो ने चंद्रयान थ्री मिशन को लॉन्च करने के लिए किस रॉकेट का प्रयोग किया?
को चंद्रयान थ्री मिशन से रिलेटेड पूछा गया है कि कौन सा एक तरह से लॉन्च करने के लिए किस रॉकेट का प्रयोग किया गया है, तो L V M, L V M three M four, तो ये आपको ध्यान रखना है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न देखिए, और चंद्रयान से करंट में क्वेश्चन काफ़ी बनने की संभावनाएं रहेंगी, तो चंद्रयान से रिलेटेड सारे फैक्ट्स आपको ध्यान रखने हैं। वैश्विक शांति सूचकांक 2023 के अनुसार भारत एक सौ तिरसठ देशों की सूची में किस स्थान पर है? वैश्विक शांति सूचकांक में भारत का स्थान 126 है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, ये आप नोट करके रख लीजिए। हाल ही में किसे भारतीय रिजर्व बैंक का नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है? नया कार्यकारी निदेशक नियुक्त किया गया है पी वासुदेवन को। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर हो जाएगा। अगला हमारे पास है विद्युत प्रणोदन के क्षेत्र में सहयोग, ज्ञान का आदान प्रदान और रोमांचक भावनाओं का संभावनाओं का पता लगाने के लिए भारत यूके इलेक्ट्रॉनिक प्रणोदन तकनीकी कार्यशाला का आयोजन कहाँ पर किया गया? यह आयोजन किया गया है नई दिल्ली में। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा राज्य को कब तक ड्रग्स फ्री बनाने का लक्ष्य रखा गया है? वेरी इंपॉर्टेंट है, उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जी के द्वारा वर्ष 2025 तक उत्तराखंड को ड्रग्स फ्री बनाने का लक्ष्य रखा गया है। जुलाई 2023 में सिक्सटी सेवन्थ सड़सठवां travel agents association of India सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया? यह सम्मेलन आयोजित किया गया था कोलंबो में। ऑप्शन नंबर बी इसका सही उत्तर हो जाएगा। अगला देखिए, लिथियम आयन बैटरी के सह आविष्कारक जॉन बैनिस्टर गुड इनफ का निधन कब हुआ? तो इनका निधन हो गया है हाल ही में। ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है। 25 जून 2023 को इनका निधन हो गया है। लिथियम आयन बैटरी के को फाउंडर ये हैं जॉन बैरिस्टर गुड इनफ। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में तेईसवें शंघाई सहयोग संगठन एससीओ शिखर सम्मेलन का आयोजन किस देश की अध्यक्षता में संपन्न हुआ? तो ये संपन्न हुआ भारत की अध्यक्षता में। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। भारतीय नौसेना द्वारा किस देश के साथ 5 से 10 जुलाई 2023 तक जिमेक्स 23 समुद्री अभ्यास आयोजित किया गया? जिमेक्स 23 समुद्री अभ्यास ये भारत और जापान के साथ हुआ। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर है। उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी द्वारा देहरादून के रायपुर स्थित अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम में आयोजित हरेला पर्व हरेला पर्व का शुभारंभ कब किया गया? तो हरेला पर्व मनाते हैं हमारे यहाँ 17 जुलाई 2023 को। हाल ही में भारत से संयुक्त राज्य अमेरिका में प्रवेश करने वाले अवैध पदार्थों के प्रवाह को बाधित करने के उद्देश्य से चलाया गया ऑपरेशन, तो इस ऑपरेशन का नाम बताना है। ऑपरेशन का नाम है operation border squad, border sword.
हाल ही में किसे एशिया ओलंपिक परिषद का नया अध्यक्ष चुना गया है? एशिया ओलंपिक परिषद के नए अध्यक्ष बने हैं Sheikh Talal Fahad Al Ahmad Al Sabah. तो नाम आप ध्यान रख सकते हैं। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में किसे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद की अनुसंधान सलाहकार समिति के अध्यक्ष के रूप में नियुक्त किया गया है? तो ये नियुक्त किए गए हैं आपके B Neeraj Prabhakar, option number A सही उत्तर हो जाएगा। राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष हर्ष चौहान ने कब अपने पद से इस्तीफा दे दिया? तो हर्ष चौहान राष्ट्रीय अनुसूचित जनजाति आयोग के अध्यक्ष थे और इन्होंने 26 जून 2023 को अपने पद से इस्तीफा दे दिया। हाल ही में उत्तराखंड विधानसभा के नवनिर्मित पुस्तकालय व नवीन वेबसाइट का लोकार्पण किसके द्वारा किया गया? तो अभी हमने डिस्कस किया, राज्यपाल उत्तराखंड के द्वारा इसका लोकार्पण किया गया है। हाल ही में आयोजित तेईसवें शंघाई सहयोग संगठन शिखर सम्मेलन की थीम क्या थी? तो इसकी थीम आपको बतानी है। थीम थी सुरक्षित शंघाई सहयोग संगठन की ओर। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रकाशित पुस्तक कलर्स ऑफ डिवोशन किसके द्वारा लिखी गई है? Colours of devotion book Anita Bharat Shah के द्वारा लिखी गई है। हाल ही में भारतीय भूवैज्ञानिक सर्वेक्षण ने किस राज्य में एक नेचुरल आर्क की खोज की है? नेचुरल आर्क की खोज की गई है ओडिशा में। ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में चर्चित एनिकेपल्ली गांव जहां से जैन तीर्थंकर की मूर्तियां तथा शिलालेख वाले दो वर्गाकार स्तंभ प्राप्त हुए हैं, किस राज्य में स्थित है? ये क्वेश्चन आपके लिए हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से भी इम्पोर्टेंट है और करंट के भी। तो सही उत्तर इसका है तेलंगाना का एक गांव है एनिकेपल्ली, और जहां से जैन तीर्थंकरों की मूर्तियां और शिलालेख के दो वर्गाकार स्तंभ प्राप्त हुए हैं। उत्तराखंड की वह महिला जिन्हें जून 2023 में नर्सिंग क्षेत्र में उत्कृष्ट एवं निस्वार्थ समर्पण के लिए राष्ट्रीय फ्लोरेंस नाइटिंगेल पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। ये हमने पिछले मंथ के करंट अफेयर्स में डिटेल में डिस्कस किया है, अगर वो वीडियो भी आपने नहीं देखा है तो ज़रूर देखें। सही उत्तर है मंजू कैडा। अगला प्रश्न देखिए, विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कौन सा स्थान प्राप्त किया? तीरंदाजी चैंपियनशिप में भारत को द्वितीय स्थान प्राप्त हुआ है। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में मेटा कंपनी के स्वामित्व वाले इंस्टाग्राम ने कौन सा नया सोशल नेटवर्किंग ऐप लॉन्च किया है? तो मेटा कंपनी के स्वामित्व वाले इंस्टाग्राम ने एक नया सोशल नेटवर्किंग ऐप लॉन्च किया है जिसका नाम है थ्रेड्स। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में एशियन कबड्डी चैंपियनशिप 2023 का खिताब की विजेता भारतीय टीम के कप्तान का नाम पूछ लिया गया है। सही उत्तर आपका नवीन कुमार है। अगला प्रश्न देखिए, विश्व तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप 2023 में भारत ने कितने स्वर्ण पदक हासिल किए? तो तीरंदाजी युवा चैंपियनशिप में भारत ने पदक जीते हैं कुल छः। Option number A.
सात जुलाई 2023 को उत्तराखंड के मुख्यमंत्री द्वारा राज्य के प्रथम हिमालय सांस्कृतिक केंद्र का शुभारंभ कहाँ किया गया? तो प्रथम हिमालय सांस्कृतिक केंद्र का शुभारंभ किया गया है नींबूवाला गढ़ी कैंट, जो कि देहरादून में है। अगला देखिए, हाल ही में जारी Q S world university ranking 2024 में दुनिया की सर्वश्रेष्ठ यूनिवर्सिटी का जो नाम है वो मैसाचुसेट्स इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है। अगला देखिए, विश्व आर्थिक मंच द्वारा जारी ऊर्जा संक्रमण सूचकांक 2023 के अनुसार भारत को वैश्विक स्तर पर किस स्थान पर रखा गया है? तो भारत को सिक्सटी सेवन्थ सड़सठवें स्थान पर रखा गया है। हाल ही में विंबलडन 2023 चैंपियनशिप में किस खिलाड़ी ने पुरुष एकल का खिताब अपने नाम किया? तो पुरुष चैंपियनशिप का पुरुष एकल का खिताब जो है विंबलडन में ये जीता है आपका कार्लोस अल्काराज ने। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर हो जाएगा। हाल ही में किस भारतीय जोड़ी ने कोरिया ओपन के फाइनल में पुरुष युगल का खिताब अपने नाम किया? सही उत्तर है इसका सात्विक साईराज और चिराग शेट्टी। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में मालदीव में आयोजित दक्षिण एशिया बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले उत्तराखंड के खिलाड़ी हैं। तो उत्तराखंड के खिलाड़ी का नाम बताना है। सही उत्तर है आशीष रौतेला, ऑप्शन नंबर डी। इन्होंने मालदीव में बॉडी बिल्डिंग चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीता है, तो इम्पोर्टेंट है। अगला देखिए, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को फ्रांस का सर्वोच्च नागरिक और सैन्य सम्मान Grand Cross of the Legion of Honour कब प्रदान किया गया? तो ये डेट आपको इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखनी है, पूछा जाएगा क्वेश्चन जरूर। तेरह जुलाई 2023 को। चौदह जुलाई 2023 को मनाए गए फ्रांस के राष्ट्रीय दिवस बास्तील दिवस के अवसर पर मुख्य अतिथि किसे बनाया गया? तो इस दिवस के जो मुख्य अतिथि थे इनके नरेंद्र मोदी जी थे, जो इंडियन प्राइम मिनिस्टर हैं। अगला प्रश्न देखिए, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार भारत में वर्ष 2015-16 से वर्ष 2019-21 के बीच कितने लोग बहुआयामी गरीबी से बाहर निकले हैं? हमने उत्तराखंड का डेटा एनालिसिस किया था, तो आ, इंडिया का डेटा पूछा जा सकता है, तो इससे रिलेटेड हमने क्वेश्चन यहाँ पर ले लिया है। सही उत्तर है आपका 13.5 करोड़ लोग जो है पिछले पाँच वर्षों में एक तरह से 16 से और 21 के बीच में गरीबी रेखा से बाहर निकले हैं ऑल ओवर इंडिया में। हाल ही में जारी हेनले पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में भारत की रैंक क्या है? तो हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में ये रैंक काफ़ी इंपॉर्टेंट होती है। सही उत्तर आपका ऑप्शन नंबर सी है, अस्सीवीं रैंक जो है भारत की हेनले पासपोर्ट इंडेक्स में है। ये पासपोर्ट इंडेक्स जो है एक तरह से पासपोर्ट की मजबूती बताता है, कितना मजबूत पासपोर्ट है। अगला क्वेश्चन देखिए, हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार उत्तराखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में बहुआयामी गरीबी में कितने प्रतिशत कमी आई है? तो ग्रामीण क्षेत्रों में हमने पढ़ा था कि ग्यारह दशमलव जीरो तीन प्रतिशत कमी आई थी और वो नाइन पॉइंट एट नाइन से शहरी जो है वो सेवन परसेंट हो गया था। लो, लो, तो लगभग शहरी क्षेत्रों में अगर पूछा जाए तो टू पॉइंट एक तरह से एट नाइन परसेंट कमी आई है और ग्रामीण क्षेत्रों में इलेवन पॉइंट जीरो थ्री प्रतिशत कमी आई है। हाल ही में किसे पेन प्रिंटर पुरस्कार 2023 प्रदान किया गया? पेन प्रिंटर पुरस्कार ये दिया गया है माइकल रोसेन को, ऑप्शन नंबर ए सही उत्तर है इसका।
हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी निर्यात तैयारी सूचकांक 2022 में कौन सा राज्य शीर्ष स्थान पर है? हमने डिस्कस किया था उत्तराखंड जो है नाइन्थ प्लेस पे है और फर्स्ट प्लेस पे कौन सा स्टेट है वो आपका तमिलनाडु है। ऑप्शन नंबर सी इसका सही उत्तर है। हाल ही में फ्रांस में आयोजित बास्तील दिवस के अवसर पर भारतीय वायुसेना दल का नेतृत्व किसने किया? तो ये नेतृत्व किया था सिंधु रेड्डी ने। ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर हो जाएगा इसका। हाल ही में नीति आयोग द्वारा जारी राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक के अनुसार किस राज्य में गरीब व्यक्तियों की संख्या में सर्वाधिक कमी हुई है? तो सबसे एक तरह से जो कमी हुई है वो उत्तर प्रदेश में हुई है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही उत्तर है। हाल ही में चर्चित वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट कहाँ स्थित है? तो वीर सावरकर इंटरनेशनल एयरपोर्ट जो है आपका पोर्ट ब्लेयर में स्थित है। सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। तो गाइज ये हमने उत्तराखंड का करंट अफेयर्स का थ्योरी सेक्शन के साथ साथ टॉप 50 जो है करंट अफेयर्स के एमसीक्यूज डिस्कस किए, जिसके में आपके उत्तराखंड नेशनल इंटरनेशनल सारे आ गए। तो उत्तराखंड के सभी एग्जाम्स के साथ साथ आ, के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट ये वीडियो है। मुझे आशा है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा और आप अपने दोस्तों को इस वीडियो को शेयर ज़रूर करेंगे ताकि उनको भी इसका फ़ायदा मिल सके। और नोट्स आपके लिए पीडीएफ जो है टेलीग्राम पे उपलब्ध है, टेलीग्राम ज्वाइन कर लीजिएगा। Thanks a lot for listening. मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।